दोस्तों वीडियो की शुरुआत करता हूँ एक बहुत बड़े न्यूज़ के साथ में जो कि इंडिया से निकल के आ रही है। इंडियन पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने क्रिप्टो के बड़े प्लेयर के साथ मीटिंग शेड्यूल की है जो कि इसी 15 नवंबर यानी मंडे को होनी है। एक बहुत बड़ी न्यूज़ है दोस्तों इंडिया के लिए, क्योंकि हम लोग काफ़ी समय से वेट कर रहे थे कि रेगुलेशन का बिल पास होने से पहले एक बार मीटिंग हो जाए लॉ मेकर और बड़े प्लेयर के साथ में, जिससे कि बिल को और भी अच्छे तरीके से डिफाइन कर सके गवर्नमेंट और सभी के लिए वो कारगर साबित हो और एक माइलस्टोन बन जाए। क्योंकि ये जो डिस्कशन हो रहा है दोस्तों ये अपॉर्चुनिटी और चैलेंजेस के लिए हो रहा है कि क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं और कैसे चैलेंजेस हम फेस कर रहे हैं, तो उसके विषय में है। तो काफ़ी अच्छा और बढ़िया मीटिंग होने वाली है दोस्तों और उम्मीद कर रहे हैं इस बजट में क्रिप्टो बिल पास हो जाएगा और हम सभी अच्छे से क्रिप्टो में काम कर पाएंगे। दोस्तों आगे न्यूज़ की बात करें तो बिटकॉइन ने $69,000 के ऑल टाइम हाई को हिट किया और वहाँ से एक साफ सेलिंग देखने को मिला और अभी 64,500 के लेवल के ऊपर हैं। हालांकि शॉर्ट टर्म में हम लोग थोड़ा सा वीक ज़रूर हैं, लेकिन मिड टर्म और लॉन्ग टर्म के अंदर बुलिश हैं अभी भी। और दोस्तों इथेरियम ने भी new all time high hit किया और वहाँ से ड्रॉप हुआ है, लेकिन अभी भी 4400 के लेवल के ऊपर हैं, तो कोई घबराने वाली बात नहीं है। अब ये हेल्दी करेक्शन है दोस्तों। इस करेक्शन के पीछे जो न्यूज़ निकल के आ रही है वो ये है कि यूएस में जो इन्फ्लेशन रेट है वो कहीं ना कहीं 31 सालों में सबसे टॉप पे रहा है और कंज्यूमर इंडेक्स भी काफ़ी हाई रहा है, इस वजह से थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर देखने को मिला क्रिप्टो के अंदर। और साथ ही साथ दोस्तों 2 दिन के बाद टैपरूट अपग्रेडेशन होने जा रहा है बिटकॉइन नेटवर्क के ऊपर। ये दोस्तों एक सॉफ्ट फोर्क है जो कि काफ़ी समय से बिटकॉइन नेटवर्क पे नहीं किया गया था, यानी कि 2017 में सेगविट के बाद से अब जाके ये टैपरूट का अपग्रेडेशन किया जा रहा है बिटकॉइन नेटवर्क पे, जिससे कि बिटकॉइन नेटवर्क और भी स्मूथ हो जाए, ट्रांजेक्शन और भी फास्ट हो जाए। तो ये बहुत अच्छी खबर है। कहीं ना कहीं लोगों के मन में थोड़ा सा डाउट रहता है, इस वजह से थोड़ा सा मार्केट में करेक्शन है। ये हेल्दी करेक्शन है और इस न्यूज़ के बाद से, इस अपग्रेडेशन के बाद से कहीं ना कहीं बिटकॉइन में हम लोग 70 से 80 हज़ार डॉलर की रैली हम ज़रूर देखने वाले हैं। तो बिल्कुल वेट कीजिए, bull run स्टार्ट हो चुका है दोस्तों ऑलरेडी। दिसंबर और जनवरी मंथ में हम लोग अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं क्रिप्टो के अंदर। और इधर आप देख ही रहे हैं दोस्तों मेटावर्स कॉइन काफ़ी तेज़ी से धूम मचा रहे हैं। तो गेमिंग प्रोजेक्ट को आपको ध्यान रखना है, जैसे कि माना हो गया, सैंड हो गया, इंजन कॉइन हो गया, एक्सेस हो गया। तो इन गेमिंग प्रोजेक्ट पे ध्यान रखिएगा और जैसे भी आपको करेक्शन मिलता है तो इनको आप अपने पोर्टफोलियो में ज़रूर से ऐड कर लीजिए, क्योंकि आपको ये बहुत अच्छा प्रॉफिट देंगे आने वाले टाइम के अंदर, क्योंकि आने वाला समय मेटावर्स का ही है। और दोस्तों इधर बात करें तो यूएस की नज़र जो स्टेबल कॉइन के ऊपर आ गई है, क्योंकि ये सारे वर्ल्ड वाइड में crypto regulation को लेकर चर्चा हो रही है कि किस तरह से रेगुलेशन किया जाए, किस तरह से बिल बनाया जाए क्रिप्टो को लेकर, लेकिन यूएस जो है वो देख रहा है कि स्टेबल कॉइन बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहे हैं, उनकी डिमांड बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, तो वो कहीं ना कहीं स्टेबल कॉइन को फोकस कर रहे हैं। और जितने भी प्राइवेट फर्म हैं जो स्टेबल कॉइन जिन्होंने लॉन्च किया है, जैसे कि बिटफिनिक्स का USDT है, कॉइनबेस का USDC है और BNB का BUSD है, इनको रेगुलेट करने का प्लान कर रहा है, जिससे कि इनको बैंक की तरह प्रिविलेज मिल सके, फियाट करेंसी की तरह इनको प्रिविलेज दिया सके। क्योंकि ये जो स्टेबल कॉइन होता है ये 1:1 के रेशियो में होता है, सिक्योरिटी होता है वो एज ए कैश की तरह ट्रीटमेंट होता है, तो कहीं ना कहीं ये एक सेंट्रलाइज करेंसी होती है। तो यूएस गवर्नमेंट चाहती है कि इसको रेगुलेट करे जिससे कि आगे उनकी मोनोपोली बढ़ सके। तो ये भी एक खबर है दोस्तों। और इधर बात करें तो क्रिप्टो मार्केट ने $3 ट्रिलियन की मार्केट कैप को हिट कर दिया, एक बहुत बड़ी खबर है दोस्तों। क्योंकि अभी बात करें तो इक्विटी मार्केट से 20% मोर वैल्यूएबल मार्केट बन चुकी क्रिप्टो की। अभी हम लोग आगे और भी लंबी उछाल लगाने वाले हैं। तो ऐसे ही दोस्तों इंपॉर्टेंट अपडेट आपके लिए लेके आता रहता हूं दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और पहली बार मेरे चैनल पे विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और दोस्तों अच्छे प्रोजेक्ट जो फंडामेंटली प्रोजेक्ट हैं उन पे फोकस कीजिए। हालांकि इसके पहले मैंने वीडियो बनाया था जिसमें 8 मैंने अच्छे प्रोजेक्ट के बारे में आपको बताया था, बहुत ही अच्छे लेवल पे एंट्री बताई थी। अगर आपने एंट्री ली होगी तो डेफिनेटली उस पर प्रॉफिट पे होंगे, और नहीं लिया है तो इस करेक्शन में ज़रूर ले लीजिए, तो बहुत ही प्रॉफिटेबल वो ट्रेड हो सकती हैं। ऑटो प्रोजेक्ट बहुत ही सॉलिड प्रोजेक्ट है। साथ ही साथ इन गेमिंग प्रोजेक्ट को भी ध्यान में रखिएगा, ये भी आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं। और सोशल मीडिया पर मुझे ज़रूर से फॉलो कर लीजिए दोस्तों। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, स्क्रीन के ऊपर भी डिस्प्ले हो रहा होगा, वहाँ पर आपको काफ़ी हेल्प मिल सकती है दोस्तों। तो ऐसे ही दोस्तों किसी वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। इस वीडियो का समाप्त करता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.